Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, आज है 27 सितंबर और 27 सितंबर से करंट अफेयर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में कवर करेंगे और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। और अभी तक यदि आप लोगों ने Online Study Point को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और आप इस वीडियो की PDF टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में भारत की किस एथलीट को IAAF द्वारा वेटरन पिन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? और इस अवार्ड से सम्मानित की गई हैं पीटी उषा जी। पीटी उषा जी को इस वर्ष का वेटरन पिन अवार्ड दिया गया है और इन्हें 1983 में अर्जुन अवार्ड और 1985 में पद्मश्री से भी नवाजा जा चुका है। और बात यहाँ पर IAAF की की जा रही है तो इसके बारे में जान लेते हैं। इसकी फुल फॉर्म होती है international association of athletics federation. इसकी स्थापना हुई थी 17 जुलाई 1912 को और इसका मुख्यालय स्थित है मोनाको में। सबसे इंपॉर्टेंट है इसके अध्यक्ष का नाम, तो IAAF के अध्यक्ष हैं सेबेस्टियन कोए। और यदि हम इसके सम्मेलन की बात करें तो जो भी हाल ही में IAAF का सम्मेलन आयोजन किया गया था, यह इसका बावनवां सम्मेलन था, यानी कि इसका फिफ्टी सेकेंड एडिशन था, जो कि कहाँ आयोजित किया गया था? दोहा में। दोहा जो कि कतर की कैपिटल है, यहीं पर इसका आयोजन किया गया था और इसी दोहा में पीटी उषा जी को यह अवार्ड दिया गया है। तो ये आप ज़रूर याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। और ऑप्शन में विनेश फोगाट लिखा है, तो विनेश फोगाट से रिलेटेड करंट अफेयर का क्वेश्चन मैंने हमेशा ही आप लोगों को बताया है। टोक्यो ओलंपिक 2020 के लिए क्वालिफाई करने वाली विनेश फोगाट पहली भारतीय पहलवान बन गई हैं, इसलिए इनका नाम भी आप ज़रूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस दिन वर्ष 2019 को विश्व समुद्री दिवस के रूप में मनाया गया? और यह मनाया गया 26 सितंबर को। 26 सितंबर को मनाया गया विश्व समुद्री दिवस के रूप में। सबसे इंपॉर्टेंट होती है इसकी थीम, तो इस बार की इसकी थीम थी empowering women in the maritime community, और यदि हिंदी में कहें हम, समुद्री समुदाय में महिलाओं को सशक्त बनाना इस बार का विषय था, थीम थी। अच्छा, यह विश्व समुद्री दिवस यह मनाता कौन है? तो यह मनाता है यूनाइटेड नेशन, यानी कि संयुक्त राष्ट्र। संयुक्त राष्ट्र की स्थापना कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 को। इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? न्यूयॉर्क में। सबसे इंपॉर्टेंट है यूनाइटेड नेशन के महासचिव का नाम, और इनका नाम क्या है? एंटोनियो गुटेरस।
यह संयुक्त राष्ट्र के प्रेजेंट टाइम के महासचिव हैं। और सितंबर में ही कुछ अन्य इंपॉर्टेंट डेज मनाए गए, जैसे कि 8 सितंबर। 8 सितंबर को मनाया गया वर्ल्ड लिटरेसी डे। 14 सितंबर को मनाया गया हिंदी दिवस। सबसे इंपॉर्टेंट है 16 सितंबर, क्योंकि 16 सितंबर को मनाया गया वर्ल्ड ओजोन डे और इससे रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन पूछा ही जाता है। और इस बार के वर्ल्ड ओजोन डे की थीम क्या थी? 32 इयर्स एंड हीलिंग इस बार की थीम थी, तो ये भी आप ज़रूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने स्वच्छता ही सेवा अभियान की शुरुआत की है? और इस अभियान की शुरुआत की गई है मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। तो मध्य प्रदेश के बारे में जान लेते हैं। मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है? भोपाल। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? कमलनाथ। गवर्नर कौन है? लालजी दास टंडन। और मध्य प्रदेश में इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। Kanha tiger reserve, Bandhavgarh national park, Pench national park. और पेंच नेशनल पार्क की कुछ सीमा महाराष्ट्र से भी लगती है, लेकिन इसका मोस्टली हिस्सा मध्य प्रदेश में ही है। और कुनो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, लेकिन कुनो अब नेशनल पार्क घोषित कर दिया गया है, यह भी मध्य प्रदेश में ही स्थित है। और मध्य प्रदेश को भारत का सोया स्टेट भी कहा जाता है। और क्यों कहा जाता है? क्योंकि सोयाबीन का उत्पादन मध्य प्रदेश में सबसे अधिक किया जाता है। और हीरे की खान कहाँ है? पन्ना। और पन्ना भी मध्य प्रदेश में ही स्थित है। और मैंने आप लोगों को दो दिन पहले ही बताया था कि भारत का पहला सोलर विलेज, यानी कि ऐसा गांव जो कि पूरी तरह से सोलर एनर्जी से संचालित है, तो भारत का ऐसा पहला गांव सोलर विलेज मध्य प्रदेश के बैतूल जिले में ही स्थित है। इसलिए इसका नाम आप ज़रूर याद रखिएगा। और दो दिन पहले मैंने आप लोग बताया था कि अभी हाल ही में जो बॉलीवुड अभिनेता है गोविंदा, उन्हें मध्य प्रदेश राज्य का ब्रांड एम्बेसडर भी बनाया गया है। और स्वच्छता ही सेवा यह अभियान मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईएमएफ की नई प्रमुख कौन बनी है? आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, और इसकी नई अध्यक्ष बन गई है क्रिस्टलीना जॉर्जिवा। और बात यहाँ पर आईएमएफ की आई है तो इसकी स्थापना कब की गई थी? आईएमएफ की स्थापना की गई थी 1945 में। इसका मुख्यालय स्थित है वॉशिंगटन डीसी में। क्रिस्टलीना जॉर्जिवा बन गई है आईएमएफ की नई प्रमुख। और गीता गोपीनाथ का नाम आप ज़रूर याद रखिएगा क्योंकि यह भारतीय मूल की हैं और यह प्रेजेंट टाइम में आईएमएफ की मुख्य आर्थिक सलाहकार हैं। और अंशुला कांत, इनसे भी रिलेटेड करंट अफेयर का क्वेश्चन बनता है। अंशुला कांत को कुछ समय पहले ही वर्ल्ड बैंक में सीएफओ के पद पर यानी कि चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर के पद पर नियुक्त किया गया है। और इसके पहले Anshula Kant State Bank of India की एमडी भी रही हैं, तो ये आप याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन आईबीएसएफ वर्ल्ड स्नूकर खिताब जीता है? और आईबीएसएफ वर्ल्ड स्नूकर खिताब जीतने वाले जो खिलाड़ी हैं वह बन गए हैं पंकज आडवाणी और आदित्य मेहता। यानी कि इन दोनों की ही टीम ने आईबीएसएफ वर्ल्ड स्नूकर का खिताब जीता है। और इन्होंने हराया किसे है? इन्होंने हराया है थाईलैंड को। और यह प्रतियोगिता कहाँ आयोजित की गई थी? तो आईबीएसएफ की प्रतियोगिता आयोजित की गई थी म्यांमार में। तो म्यांमार के बारे में जान लेते हैं। म्यांमार की कैपिटल क्या है? नायपीडो। करेंसी क्या है? क्यात। और भारत और म्यांमार के बीच में एक एक्सरसाइज होती है, यदि आप लोगों को याद हो तो। भारत और म्यांमार के बीच में जो एक्सरसाइज होती है उसका नाम है इम्बेक्स। आई से इंडिया, एम से म्यांमार। तो इम्बेक्स एक्सरसाइज है जो कि भारत और म्यांमार के बीच में होती है। और बात यहाँ पर आईबीएसएफ की की जा रही है, यानी कि international billiards and snooker federation. इसका हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? तो आईबीएसएफ का हेडक्वार्टर स्थित है दुबई यूएई में। और इसके हेड कौन है? तो इसके हेड है प्रेजेंट टाइम के मुबारक अल खैरिन, ये आप याद रखिएगा। और अभी मैंने क्या कहा? यूएई। और यूएई से आप लोग को याद होना चाहिए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को कुछ समय पहले ही यूएई के सर्वोच्च सम्मान जायद मेडल से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट, हाल ही में वीज़ा की नई ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? तो वीज़ा की अभी हाल ही में नई ब्रांड एम्बेसडर बनाई गई है पीवी सिंधु। और पीवी सिंधु भारत के किस राज्य से बिलोंग करती हैं? तेलंगाना से। और इनका नाम अभी चर्चे में रहा है क्योंकि पीवी सिंधु बीडब्ल्यूएफ चैंपियनशिप जीतने वाली भारत की पहली महिला एथलीट बन गई है, यानी कि बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन। और बात यहाँ पर हम कर रहे हैं वीज़ा की, तो यहाँ पर वीज़ा का भी फुल फॉर्म बनता है। वीज़ा का फुल फॉर्म क्या होता है? Visitors international stay admission, visa का फुल फॉर्म है। और वीज़ा की जो ब्रांड एम्बेसडर बनी है वह बनी है पीवी सिंधु। और विराट कोहली यह किस ब्रांड के ब्रांड एम्बेसडर हैं? यह ब्रांड एम्बेसडर हैं ऊबर के, पंजाब नेशनल बैंक के, अमेरिकन टूरिस्टर के, गूगल डुओ के। और कुछ समय पहले ही विराट कोहली और अनुष्का शर्मा को मिंट्रा का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था। और विराट कोहली और ऋषभ पंत को हिमालय फेस वॉश कंपनी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया था। और कार्तिक आर्यन को रिसेंटली ही मान्यवर का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। और दीपिका पादुकोण यह किसकी ब्रांड एम्बेसडर है? तो अभिनेत्री दीपिका पादुकोण विस्तारा की ब्रांड एम्बेसडर है। विस्तारा जो कि एयरलाइन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपोनर अपोन घर योजना की शुरुआत की है? बहुत ही इनिशिएटिव स्कीम है और इसकी शुरुआत की गई है असम गवर्नमेंट के द्वारा। तो असम के बारे में जान लेते हैं। असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? सर्वानंद सोनोवाल। यहाँ के गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी। असम में है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, जो कि किसके लिए फेमस है? एक सींग वाले गेंडे के लिए। और हमारी जो एथलीट है, बहुत ही फेमस एथलीट हिमा दास, इनका भी संबंध है असम से ही और यह असम राज्य की स्पोर्ट्स ब्रांड एम्बेसडर भी हैं, तो इनका नाम आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सबसे ज़्यादा गोल्डन कार्ड से जारी करने वाला पहला राज्य या केंद्र शासित प्रदेश कौन बना है? तो यह बना है जम्मू कश्मीर, जिसने सबसे ज़्यादा गोल्डन कार्ड से जारी किए हैं और इसने A B P M J A Y इसके तहत पहले 90 दिनों में लगभग 11 लाख गोल्डन कार्ड जारी किए हैं। अब यह है क्या? यानी कि आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, इस योजना के तहत जम्मू कश्मीर में 11 लाख गोल्डन कार्ड जारी किए गए हैं, वो भी कुल 90 दिनों के भीतर। ये आप याद रखिएगा। और बात यहाँ पर जम्मू कश्मीर की की जा रही है, तो आप सभी जानते हैं कुछ समय पहले ही यहाँ से आर्टिकल 370 हटाया गया था और आर्टिकल 370 के अंतर्गत ही जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त था। अभी यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं, जैसे कि यहाँ के प्रेजेंट टाइम के गवर्नर कौन है? तो जम्मू कश्मीर के प्रेजेंट टाइम के गवर्नर हैं सत्यपाल मलिक। और जम्मू कश्मीर में दो इम्पॉर्टेंट नेशनल पार्क है जो कि एग्जाम का पार्ट बनते हैं। एक है हेमिस नेशनल पार्क जो कि जम्मू कश्मीर में ही है, एक है सलीम अली नेशनल पार्क, यह भी जम्मू कश्मीर में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया का पहला ऊँट अस्पताल कहाँ खोला गया है? तो यह खोला गया है दुबई में। दुनिया का पहला ऊँट अस्पताल है, इसलिए नाम इम्पॉर्टेंट है। और दुबई से आप लोगों को क्या याद आता है? मैंने आप लोग कई बार बताया है, जो दुबई एयरपोर्ट है, दुबई एयरपोर्ट इंडियन करेंसी को स्वीकार करने वाला, यानी कि इंडियन करेंसी को अपनाने वाला विश्व का पहला एयरपोर्ट बन गया है। कौन सा airport? Dubai airport. Next question है, तेजस एक्सप्रेस नाम की पहली कॉरपोरेट रन ट्रेन यह किसके बीच चलाई जाएगी? तो यह चलाई जाएगी लखनऊ से दिल्ली के बीच में। और बात यहाँ पर ट्रेन की की ही जा रही है तो आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि भारत की सबसे तेज गति से चलने वाली ट्रेन का नाम क्या है?
वंदे भारत एक्सप्रेस। और इसका नाम पहले क्या था? ट्रेन 18। आपको वंदे भारत एक्सप्रेस का नाम मालूम होना चाहिए। यह है भारत की सबसे तेज गति से चलने वाली ट्रेन। और यदि हम विश्व की बात करें तो विश्व की सबसे तेज गति से चलने वाली ट्रेन का नाम है अल्फा एक्स। और अल्फा एक्स जापान की ट्रेन है, जिसका ट्रायल कुछ समय पहले ही जापान में हुआ है। और इसकी स्पीड कितनी है? तो अल्फा एक्स की कुल स्पीड है 400 किलोमीटर पर आवर। इसका भी हाल ही में ट्रायल हुआ है और इसे चलाया जाएगा 2030 से। और 2030 से जब इसे चलाया जाएगा तब इसे 360 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलाया जाएगा। और हम बात कर रहे हैं तेजस एक्सप्रेस की, यह चलाई जाएगी लखनऊ से दिल्ली के बीच में। कल मैंने आप लोगों से पूछा था, हाल ही में मध्य प्रदेश राज्य का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है, और यह नियुक्त किए गए हैं गोविंदा। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में किसे न्यूयॉर्क में चेंज मेकर अवार्ड से सम्मानित किया गया है? और इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में डिटेलिंग के साथ लिखिएगा। और एक चीज़ मैं बता दूं आपको दोस्तों कि सर 1 या 2 अक्टूबर से फिर से आप लोगों की क्लास लेंगे, इसलिए आप लोगों को केवल 2 या 3 दिन वेट करना है। सर वापस आ रहे हैं आप लोगों की क्लास लेने के लिए। और एक चीज़, Online Study Point की 1200 प्लस करंट अफेयर की जो PDF की लिंक है वह ओपन है, आप चाहें तो Download कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी हुई है। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है। पसंद आया है तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर जरूर करिएगा और Online Study Point को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही, thank you so much.